So hello everyone, JSSC GURUKUL के सभी मेंबर वासियों के तरफ से आप सभी को जोहार अभिनंदन वे करते। इस प्रकार आप सबों के बीच में एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी, जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन में, ramgarh chowkidar भर्ती के लिए जो फाइनली आप लोग का जो एग्जामिनेशन डेट शेड्यूल किया गया था 21 जुलाई को, 21 जुलाई को किसी कारणवश ये तो आप लोग का एग्ज़ाम नहीं हो पाया, बट कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं, जैसा कि आप कहावत भी सुने होंगे, ऊपर वाले के घर में देर है बट अंधेर नहीं। वो चीज़ फाइनली यहाँ पे आप सबों को भले ये देर आया लेकिन दुरुस्त आया। और देख सकते हैं जितने भी जो ramgarh chowkidar के अभ्यर्थी हैं फाइनली उनका एग्जामिनेशन सेंटर यहाँ पे जूम करके आप भी देख सकते हैं। यहाँ सबसे पहले अभ्यर्थियों का यहाँ पे नाम दिया गया है, अंचल का नाम है, अभ्यर्थियों का नाम, उनके पिता पति का नाम, पता और साथ ही उनका रोल नंबर भी यहाँ पे जारी किया गया है और उनका सेंटर कहाँ पे पड़ा हुआ है, किस स्कूल में पड़ा हुआ है, उसका भी जिक्र यहाँ पे आप लोग को सेंटर देखिए कंप्लीट दिया गया है। तो ये आप लोग का फाइनली जो EXAM CENTRE है वो जारी कर दिया गया है। देखिए 105 पेज में टोटल यहाँ पे EXAM CENTRE जो कि अलग-अलग स्कूल में G M plus two high school Ramgarh, ठीक उसी प्रकार किन्हीं का देखिए सेंटर पड़ा हुआ है आप लोग का S S girl high school Ramgarh में, किन्हीं का देखिए रामगढ़ हाई स्कूल यहाँ पे पड़ा हुआ है। तो किन्हीं का देखिए यहाँ पे जो सेंटर है वो राधा गोविंद यूनिवर्सिटी जो ललकी घाटी है वहाँ पे इनका भी सेंटर पड़ा हुआ है कुछ अभ्यर्थियों का। तो ये रामगढ़ जिला के, रामगढ़ जिला जो शहर है, इस शहर में 10 जो भी स्कूल कॉलेज है बड़े-बड़े, वहाँ पे आप लोग का सेंटर बनाया गया है। ये कंप्लीट पीडीएफ यहाँ पे देख सकते हैं। टोटल अभ्यर्थियों की संख्या यदि हम लोग बात करते हैं तो टोटल अभ्यर्थी कितने लिए गए हैं, 4275। कितना, 4275, इतने अभ्यर्थियों का आप लोग का एग्जाम होने वाला है। ये रह गया आप लोग का EXAM CENTRE का सूची। तो यहाँ पे आप लोग का देखिए ये सूची आप लोग का ऑफिशियल साइट में भी अपलोड किया गया है। आप जो भी अभ्यर्थी हैं आप टेलीग्राम ग्रुप या तो फिर नीचे WhatsApp Group का लिंक है, जिसमें कि ऑलरेडी 800 से समथिंग प्लस वहाँ पे अभ्यर्थी जुड़ चुके हैं उस WhatsApp Group में। और उसी WhatsApp Group में सबसे पहले आप लोग को अपडेट जो भी होता है vacancy related EXAM CENTRE admit card, वो सबसे पहले अपडेट वहाँ पे आप लोग को दिया जाता है। तो आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, पीडीएफ आप लोग को वहीं पे शेयर कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग अपना रोल नंबर चेक कर लीजिएगा, आप लोग का सेंटर कहाँ पड़ा हुआ है, वो सेंटर आप लोग यहाँ पे वो चीज़ करने के बाद अब हम लोग चलिए बढ़ते हैं कि आखिरकार अब admit card आप लोग का मिलेगा कहाँ। ये तो EXAM CENTRE का बात हो गया, admit card आप लोग का कैसे मिलेगा, साथ ही साथ एग्ज़ाम डेट कब है उसके विषय में अब हम लोग चलिए देखते हैं admit card के विषय में कि admit card कैसे क्या आप लोग को लेना है, उसके लिए भी आप लोग का नोटिस जारी किया गया है। और रामगढ़ जिला के साथ साथ जो भी अदर ज़िले में वैकेंसी निकली हुई है, गुमला, गिरिडीह, जो भी पलामू रिसेंट में भी आप लोग का निकला हुआ है, तो वहाँ के भी अभ्यर्थियों अब आप लोग सतर्क हो जाइए, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रीन सिग्नल मिल चुका है इस वैकेंसी को लेकर के, और धीरे धीरे आप लोग का जिला में भी भर्ती संपूर्ण तरीके से भर्ती प्रक्रिया पूर्ण कराई जाएगी, जो कि चुनाव से पहले कराई जाएगी। तो उसके लिए आप लोग को सबसे पहले रिटेन एग्जाम होगा। देखिए रिटेन एग्जाम का ही ये सेंटर है, रिटेन एग्जाम पास कीजिएगा, उसके बाद फिर आप लोग का दौड़ लिया जाएगा। सबसे पहला है रिटेन एग्जाम पास कीजिएगा ये, तब जा कर के आप लोग का दौड़ लिया जाएगा। उसके बाद आप लोग का यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, तब जा कर के मेरिट आप लोग का तो अहम हो जाता है आप लोग का रिटेन एग्जाम। और जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ramgarh chowkidar स्पेशल आप लोग के लिए बैच भी चलाया जा रहा है। जो भी बच्चे दिन है यहाँ पे डेडिकेटेड वे में क्लासेस आप लोग को पीडीएफ जो कि उपलब्ध कराए गए हैं। यदि आप इस बैच से जुड़ना चाहते हैं तो आप इस नंबर पे कॉन्टेक्ट कर सकती हैं। चलिए अब हम लोग ADMIT CARD के रिगार्डिंग क्या नोटिस जारी किया गया है, कैसे वो मिलेगा, क्या डाउनलोड करना है या फिर कैसे मिलेगा। सो ADMIT CARD से रिलेटेड यहाँ पे संपूर्ण जानकारी आप लोग को दिया जाएगा। देखिए, रामगढ़ जिला अंतर्गत चौकीदार के पचहत्तर पदों पर बहाली हेतु लिखित परीक्षा 28 जुलाई को आप लोग का यहाँ पे कल से अभ्यर्थी प्राप्त कर सकेंगे प्रवेश पत्र। तो यहाँ पे आप लोग का एग्ज़ाम कब होने वाला है, 28 जुलाई को एग्जामिनेशन होने वाला है। कब? 28 जुलाई को। देखिए यहाँ पे हेमंत सोरेन के जो भी रामगढ़ के अधिकारी हैं वो उनके द्वारा यहाँ पे ये चीज़ जानकारी ज्ञापन सौंपा गया। देखिए क्या यहाँ पे संपूर्ण एक एक चीज़ महत्व है आप लोगों के लिए। लिखित परीक्षा में एक एक अंक के होंगे कुल 50 वस्तुनिष्ठ ऑब्जेक्टिव प्रश्न, गलत उत्तर पर नहीं कटौती अंक। आ, जो 50 क्वेश्चन जैसा कि आप लोग को ऑलरेडी नोटिफिकेशन में भी दिया गया है, जो कि अन्य जिलों में भी दिया गया है। तो 50 प्रश्न जो कि 50 नंबर का रहेगा, 50 प्रश्न 50 नंबर का, हर एक प्रश्न एक नंबर का रहेगा और इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं दिया गया है। 28 जुलाई को शहर के कुल 10 विद्यालयों में होगा लिखित परीक्षा का आयोजन। लिखित परीक्षा के परिणाम के आधार पर कुल 225 अभ्यर्थियों का शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए होगा चयन। यानी कि 75 पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाला गया है, तो इसका तीन गुना आप लोग का शामिल किया जाएगा दौड़ के लिए। तीन इसका पचहत्तर तिया कितना हो जाएगा, ये आप लोग का हो जाता है 225। तो यहाँ पे देखिए जो 4200 कुछ का शामिल हुआ है वहाँ पे, तो उसका तीन उसका देखिए 4000 में निकल के कितने आएंगे, 225 अभ्यर्थी, और इन 225 का ही सिर्फ आप लोग का दौड़ लिया जाएगा और 225 का दौड़ लग करके फाइनली 75 का आप लोग का मेरिट बनाया जाएगा। ये हर एक जिला में यही प्रोसेस अपनाया जाएगा। जितना वैकेंसी निकाला गया उसका तीन गुना एग्जाम में पास किए जाएंगे और तब जा कर के फिर वहाँ पे जो भी है उसका वहाँ पे निकाला जाएगा दौड़ के लिए। तो 225 अभ्यर्थियों को पास किए जाएंगे एग्जाम में।
उसके बाद देखिए रामगढ़, रामगढ़ जिला अंतर्गत चौकीदार के कुल 75 पद पर बहाली हेतु लिखित परीक्षा का आयोजन 28 जुलाई 2024 को होगा। इसके लिए अभ्यर्थी कल दिनांक 23 जुलाई 2024, जो कि आज ही है, ये एक दिन पहले का न्यूज़ आया है, 23 जुलाई 2024 प्रातः 11 बजे से जिला समाहरणालय आकर प्रवेश पत्र प्राप्त कर सकेंगे। देखिए यहाँ पे जो आप लोग का ADMIT CARD है, ये ADMIT CARD आप लोगों को कहीं पे डाउनलोड नहीं करना है, ना ही पोस्ट के माध्यम से आप लोग का अपना घर आएगा। ADMIT CARD स्वयं जाकर के आप लोगों को 28 जुलाई से पहले, 28 जुलाई से पहले ADMIT CARD आप लोग को स्वयं जिस पता पर आप लोगों ने फॉर्म जमा किया है, जो समाहरणालय है, डीसी कार्यालय आप लोगों का, उस कार्यालय में जा कर के आप लोगों को वहाँ पे ADMIT CARD खुद से जा कर के लेना होगा। तो ये ADMIT CARD का आप लोगों का जो भी है वो सारी समस्या दूर हो गई कि ADMIT CARD आखिरकार मिलेगा कैसे। ADMIT CARD खुद आप लोग को जाना होगा और ADMIT CARD लेने जाइएगा उस समय कुछ आप लोग को साथ में भी लेकर के जाना है। देख सकते हैं क्या लेकर के जाना है। सो प्रवेश पत्र प्राप्त करने हेतु अभ्यर्थी को अपने साथ पहचान पत्र एवं दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लाना होगा। जो भी देखिए कैंडिडेट ADMIT CARD लाने जाएंगे उनको एक पहचान पत्र, कोई भी आधार कार्ड, वोटर आईडी जो भी होगा, पहचान पत्र ले लेना है। उसके बाद दो आप लोग का पासपोर्ट साइज फ़ोटो ले लेना है, दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो, चूँकि वही फ़ोटो आप लोग का ADMIT CARD में चिपकाया जाएगा और वहाँ पे मोहर मराया जाएगा कार्यालय का, तो इसलिए दो आप लोग को पासपोर्ट फ़ोटो ले लेना है। अभ्यर्थी समाहरणालय आकर प्रवेश पत्र प्राप्त करने में असफल होंगे, उन्हें परीक्षा केंद्र पर भी पहचान पत्र उपलब्ध कराया जाएगा। देखिए यहाँ पे ये चीज़ आप लोग के लिए एक अच्छा कर दिया गया है। देखिए अभ्यर्थी समाहरणालय आकर प्रवेश पत्र प्राप्त करने में असफल होंगे, उन्हें परीक्षा केंद्र पर भी पहचान पत्र उपलब्ध कराया जाएगा। जैसे कोई, जैसे मान लिया जाए कोई महिला है या कोई पुरुष है जो कि जानकारी नहीं हुआ, बट आप लोगों से मैं एक चीज़ अनुरोध करूंगा कि आप इस वीडियो को हर एक ग्रुप में, जो भी आप लोग का सर्कल में ग्रुप होगा, हर एक ग्रुप में, हर स्टेटस में आप लोग को लगा देना है, क्योंकि ये समझिए कि आप लोग के लिए एक अंतिम अपॉर्चुनिटी होने वाला है। और कर भला तो हो भला, तो आप लोग को इस अंतिम समय में कोशिश करना है कि कर भला तो हो भला, वो चीज़ प्रक्रिया आप लोग को अपनानी है। इस प्रकार का आप लोग को नेगेटिव थॉट नहीं रखना है कि हम बता देंगे वो भी जाए चला जाएगा, एग्ज़ाम पास ऐसे वैसे कर लेगा, वैसा सोच नहीं रखना है। तो ये चीज़ देखिए वहाँ पे आप लोग को परीक्षा जो सेंटर है वहाँ पे भी आप लोग को उपलब्ध करा दिया जाएगा। चौकीदार बहाली के तहत 28 जुलाई 2024 रविवार को लिखित परीक्षा का आयोजन रामगढ़ शहर के 10 विद्यालयों में गांधी स्मारक प्लस टू उच्च विद्यालय रामगढ़, एमएस गर्ल्स उच्च विद्यालय रामगढ़, रामगढ़ उच्च विद्यालय कोयरी टोला, राधा गोविंद यूनिवर्सिटी ललकी घाटी, राधा गोविंद पब्लिक स्कूल रामगढ़ छावनी मध्य विद्यालय सुभाष चौक रामगढ़। इन सभी स्कूल में यहाँ पे दस नाम हैं, इनका आप लोग नाम देख लीजिएगा। लिखित परीक्षा आयोजन ओमार सीट के माध्यम से किया जाएगा। ओमार सीट आप लोग को ओमार दिया जाएगा, जिसमें कि पेन से जो गोल घेरा होता है रंगने वाला, वैसा ओमार सीट में एग्जाम लिया जाएगा। एक एक अंक के कुल पचास वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। वहीं गलत उत्तर देने पर कोई अंक नहीं काटा जाएगा। गलत उत्तर का कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। लिखित परीक्षा के परिणाम के आधार पर प्रथम कुल 225 अभ्यर्थियों का चयन शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए किया जाएगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा एक मील दौड़ यानी कि 1600 मीटर का दौड़ होगा। और ये कब होगा? दौड़ का आयोजन 30 जुलाई 2024। देखिए 28 तारीख को आप लोग का एग्जाम होगा, 29 तारीख को रिटेन एग्जाम का तुरंत एक दिन में ही आप लोग का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा और 30 जुलाई को तुरंत आप लोग का दौड़ करा लिया जाएगा। तो देखिए कितना फास्ट प्रोसेस, सिर्फ दो दिनों के अंदर में आप लोग का एग्जाम दौड़ हर एक प्रोसेस भर्ती प्रक्रिया यहाँ पे आप लोग को करा लिया जा रहा है। अब देखिए एक अभ्यर्थी के द्वारा यहाँ पे ADMIT CARD भी आज लाया गया, तो उसका भी कुछ यहाँ पे भेजा गया फोटो। ये थोड़ा आप लोग को ब्लर देखने को मिलेगा, बट फिर से आप लोग का एक ADMIT CARD का आप लोग का वीडियो बना दिया जाएगा, जिसमें कि एक अभ्यर्थी से साफ फोटो मांग करके उसका भी, ताकि यहाँ से क्लियर अभ्यर्थियों का क्या निर्देश दिया गया है उसका चीज़ यहाँ पे आप लोग को सटीक जानकारी मिल सके। देखिए केवल कार्यालय प्रयोग होती एक अभ्यर्थी के द्वारा, जिनका रोल नंबर देख सकते हैं तैंतीस चौरानवे इनका रोल नंबर है। और फाइनली इसका देखिए सूची का क्रम संख्या इतना है, रोल नंबर इस अभ्यर्थी का देख सकते हैं इतना है। इनका सेंटर कहाँ पड़ा है, परीक्षा केंद्र का नाम राधा गोविंद पब्लिक स्कूल रामगढ़ इनका सेंटर पड़ा है। और एग्जाम का टाइमिंग आप देख सकते हैं, परीक्षा तिथि का समय, एग्जाम कितना बजे से होने वाला है, तो 28 जुलाई 2024 को दोपहर एक बजे आप लोगों का एग्जाम होने वाला है। कितना बजे? एक बजे आप लोगों का एग्जाम होने वाला है। अब देखिए अभ्यर्थियों के लिए आवश्यक सूचना, अभ्यर्थी लिखित परीक्षा थोड़ा ब्लर देखने को मिलेगा, बट आप मेरे आवाज़ में ध्यान दीजिएगा, पढ़ करके सुनाया जा रहा है। अभ्यर्थी लिखित परीक्षा शुरू होने से दो घंटा पहले आप लोग को पहुंच जाना है। दो घंटा पहले आप लोग को सेंटर पहुंच जाना है। जो दो घंटा पहले किस लिए पहुंचने के लिए बोला जा रहा है, जैसा कि वहां पे बताया गया कि जो अभ्यर्थी यदि समाहरणालय जाकर के ADMIT CARD नहीं ले सकते हैं किसी कारणवश, दूर हो जो भी कारण हो, तो उनका जो ADMIT CARD है वो आप लोग का EXIM CENTRE जिस दिन एग्ज़ाम होगा 28 जुलाई को, उस दिन सेंटर पर भी आप लोग का ADMIT CARD उपलब्ध कराया जाएगा। तो इसीलिए आप लोग को दो तीन घंटा पहले जाने के लिए वहाँ पे बोला जा रहा है। तो दो तीन घंटा पहले आप लोग को वहाँ पर चले जाना है। अभ्यर्थी अपने साथ जैसा कि दो फ़ोटो, पासपोर्ट साइज फ़ोटो आप लोग को लेकर के जाना है। जो देखिए जो ADMIT CARD ला लिया है वो भी आप लोग भी दो को फ़ोटो लेकर के चले जाना है। और जो ADMIT CARD नहीं लिए हैं सोच रहे हैं कि हम एग्ज़ाम दिन ही लेंगे admit card, बट उस दिन का लिए नहीं, अभी आप लोग के पास तीन चार दिन का समय है, कोशिश कीजिए, भले एक दिन जो भी पैसा ही खर्च होगा, एक दिन समय ही जाएगा, आप कोशिश कीजिए कि admit card समाहरणालय जा कर के ही ले लीजिए, ताकि उस दिन टेंशन से तो आप बचिएगा, अन्यथा admit card नहीं लिए रहेंगे तो आपके मन में एक से एक चीज़ चलता रहेगा कि क्या होगा, समय पर पहुँच पाएंगे कि नहीं, admit card मिलेगा कि नहीं, तो वहीं पे आप लोग माइंड है जो कि डाइवर्ट हो जाएगा। तो शांत दिमाग से वो दिन जाना है, उससे अच्छा कोशिश करना है कि आप पहले जा कर के ले लीजिए। और जैसा प्रवेश पत्र, जैसा देखिए, जैसा admit card में आप लोग का फ़ोटो रहेगा, वैसे ही आप लोग को हाथ में, अपना हाथ में दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो भी रख लेना है। एक पहचान पत्र जो भी होगा, Aadhaar card, voter ID card, PAN, driving licence, जो भी एक पहचान पत्र आप लोग को रख लेना है। अभ्यर्थी अपने साथ दो काला बॉल पेन, देखिए दो ब्लैक बॉल पेन आप लोग को लेकर के जाना है, चूँकि ओमार बेस्ड एग्जाम होने वाला है। परीक्षा केंद्र में किसी तरह का कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट आप लोग को लेकर के नहीं जाना है। यदि वो लिए हुए पकड़ाए जाते हैं तो फिर आप लोग के ऊपर कार्रवाई भी की जाएगी और एग्जाम भी देने के लिए नहीं दिया जाएगा। यह प्रवेश पत्र औपचारिक रूप से जारी किया गया है और किसी भी स्थिति में इसे चयन या भर्ती के लिए आधार नहीं माना जाएगा। लिखित परीक्षा ओमार आधारित होगी। ओमार पत्र पर जांच प्रक्रिया इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से होती है, इसलिए ओमार पत्र को मोड़ना उड़ना नहीं है। जैसे ओमार आप लोग का एक दिया जाएगा सीट, उसी में रंगना है तो कोशिश करना है कि आप लोग को उस ओमार को मोड़ना, जो भी जैसे फोल्ड कर देते हैं, मोड़ देते हैं, मचोड़ देते हैं, तो वैसा मोड़ना मचोड़ना नहीं है, क्योंकि वो जो आप लोग का रिजल्ट है वो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट के तहत वो जारी आप लोग का रिजल्ट चेक किया जाता है। तभी तो आप देख सकते हैं अट्ठाईस को एग्ज़ाम होगा दोपहर में और उनतीस को सारे कॉपियाँ जितने भी चार हज़ार अभ्यर्थी बैठेंगे इस परीक्षा में, सभी का एक दिन में ही रिजल्ट जारी हो जाएगा। कैसे होगा? तो इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से। और जो भी मन में जिन अभ्यर्थियों का शंका चल रहा है कि यहाँ पे धांधली ये सब सेटिंग गेटिंग, तो वैसा कुछ नहीं होने वाला है। पूरा साफ सुथरे तरीके से यहाँ पे आप लोग का भर्ती प्रक्रिया होता है। मैं आपको यहाँ पे साथ में ये भी जानकारी दे देना चाहता हूँ, देखिए उन भर्तियों में ज़्यादा इस प्रकार का गेटिंग सेटिंग धांधली होने का चांस रहता है, जो कि सिर्फ एग्ज़ाम होता है, उसमें दौड़ ये सब का नहीं होता है। मान लिया जाए आप एग्ज़ाम में किसी तरह कर भी लिए तो फिर आप दौड़ में कैसे दौड़िएगा, सो बताइए। दौड़ में तो आप तो नहीं, दौड़ में भी आप गेटिंग सेटिंग थोड़ी कर सकते हैं। सारा कैमरा सारा चिप आपका वहाँ पे लगा रहेगा। तो देखिए ये सब ज़्यादा होता है मैक्सिमम वो आप लोग का सिर्फ जिसमें परीक्षा वाला होता है। जैसे अभी शिक्षक भर्ती देखते हैं उसमें क्या है, सिर्फ परीक्षा है। अब ऑनलाइन परीक्षा है, अंदर में क्या हो रहा है कि नहीं हो रहा है, डायरेक्ट उसका रोल नंबर दे देता है रिजल्ट में, तो वहाँ पे हो जाता है, बनता है वो केस। बट अब यहाँ पे देखिए एग्जाम में तो किसी तरह बन जाएगा, बट दौड़ में कैसे होगा? दौड़ तो आपको खुद से दौड़ना पड़ेगा। तो ऐसा नेग्लिजिबल सोच आप लोग को नहीं रखना है।
जितना है जैसे है, बस आप लोग को पॉजिटिव, एक पॉजिटिव अच्छा सोच रखना आप लोगों को। और देखिए लिखित परीक्षा की परिणाम संभावित, देखिए लिखित परीक्षा का जो रिजल्ट है वो भी आप लोगों का उनतीस जुलाई को ही जारी कर दिया जाएगा। तब जाकर के जो शारीरिक दक्षता दौड़ परीक्षा है ये आप लोगों का यहाँ पे तीस जुलाई को करवाया जाएगा। कब? तीस जुलाई को करवाया जाएगा। देखिए पचहत्तर गुने तीन यानी कि टोटल दो सौ पच्चीस अभ्यर्थियों का यहाँ पे आप लोगों को शारीरिक दक्षता है जो कि वो एग्जाम लिया जाएगा। और जो भी एग्ज़ाम के लिए जितने भी अनुदेश यहाँ पे आप लोग को दिए गए, इन सभी अनुदेशों को आप लोग को पालन करना है। यदि ज़रा सा भी आप वहाँ पे जा कर के इरेगुलर में किसी तरह का कोई भी वहाँ पे करते हैं, जो भी जैसे गैजेट तैजेट ये आप ले करके चले जाते हैं, तो कहीं ना कहीं आप लोग को ऊपर कार्रवाई भी बैठाई जा सकती है और आप लोग का एग्ज़ाम भी रद्द कर दिया जा सकता है। इसीलिए कोशिश करना है आप लोग को अगल बगल में भी थोड़ा सा एक्टिव रहना है कि बगल का विद्यार्थी अगल का कैसा क्या कर रहा है। सो तो ये सब कि आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रभारी पदाधिकारी जिला सामान्य शाखा रामगढ़ का भी ये ये प्रॉपर आप लोग का ADMIT CARD ही है। एक अभ्यर्थी ने थोड़ा ब्लर फोटो आ गया है, बट इसका भी फ्रेश फोटो आप लोगों को लिए एक और वीडियो में आप लोगों को बता दिया जाएगा जिस दिन यहाँ पे कि आप लोग को कंप्लीट इस प्रकार से फेयर तरीके से। तो बाकी देखिए जो भी अदर जिला के अभ्यर्थी है वो भी आप एक्टिव आ जाइए, क्योंकि आप लोग का एग्ज़ाम भी बहुत ही जल्द इसी प्रकार आप लोग का भी एग्ज़ाम डेट ऐसा दो डेट देखने को बहुत ही जल्द मिलेगा। और इस भर्ती को मामूली भर्ती मत लीजिए, क्योंकि दौड़ देख पा रहे होंगे आर्मी का दौड़ है और सैलरी ये सब भी आप देखते होंगे, ऑलरेडी इसका वीडियो बनाया गया, अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार आप लोगों का सैलरी होने वाला है। साठ साल का नौकरी है, पेंशन सुविधा है, और क्या चीज़ चाहिए आप लोगों को। साठ साल का नौकरी, घर अपना जिला में पेंशन के साथ सहित अग्निवीर आप आर्मी में जाइए। मैं ये नहीं कहता कि वो गलत है, उसमें भी जाइए नो डाउट, बट आपको किसी को एक नेगेटिव वे में सोचना नहीं है। आप देखिए अग्निवीर कितना है, चार वर्ष का है, उसका भी ग्रेड पे वही अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार है, चार साल का वो भी है, बट ये आप देखिए साठ साल का है। दौड़ भी सेम, दोनों में दौड़ सेम ही है, उसी तरह दौड़ है। एग्जाम भी देखिएगा तो आर्मी में भी पचास नंबर का एग्ज़ाम होता है और इसमें भी आप लोग का पचास नंबर का एग्ज़ाम हो रहा है। सारा सेम चीज़ है, बट इसमें वही है कि जॉब ड्यूटी बहुत ही इसमें आप लोग का आसान है, एक भी ज़रा वर्कलोड नहीं है इसमें। बाकी सबका अपना अपना मेंटली सोच होता है। जहाँ तक मुझे आप लोगों का एक सही दिशा और एक मोटिवेशन, वो चीज़ मैं आप लोग को कर सकता हूँ। बाकी क्या करना है कि नहीं करना है वो तो आप खुद अपने मालिक हैं, मैं तो बस आप लोग को एक दिशा ही दिखा सकता हूँ। बाकी चलिए इसके रिगार्डिंग और भी यदि कुछ अपडेट आता है तो उसका भी अपडेट आप लोग को दे दिया जाएगा। फिलहाल जो भी नए कैंडिडेट है आप इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिएगा।